आज का हमारा टॉपिक है सातवाहन वंश, गौतमीपुत्र शातकर्णी की उपलब्धियाँ। जैसा कि मैंने पूर्व व्याख्यान में बताया था कि शुंग वंश का अंतिम शासक देवभूति था। देवभूति अत्यंत विलासी प्रवृत्ति का शासक था, अतः उसके मंत्री वासुदेव कण्व ने उसका वध कर दिया और वध करके एक नए वंश की स्थापना की, जो इतिहास में कण्व वंश के नाम से जाना जाता है। यह भी ब्राह्मण वंश था और इसने संभवतः बहत्तर ईसा पूर्व से सत्ताईस ईसा पूर्व तक शासन किया था। इनके शासनकाल की कोई महत्वपूर्ण घटना हमें देखने को नहीं मिलती है। इसके पश्चात भारत में एक नए वंश का प्रादुर्भाव हुआ, जिसे इतिहास में सातवाहन वंश के नाम से जाना जाता है। वायु पुराण के अनुसार आंध्र जातीय सिमुक काण्वायन सुशर्मा और शुंगों की अवशिष्ट शक्ति को नष्ट करके राज्य प्राप्त करेगा। पुराणों में इस राजवंश के आंध्र भृत्य या आंध्र जातीय बताया गया है। इस वंश के लेखों में कहीं भी इसके नाम का प्रयोग नहीं हुआ है, लेकिन इसके राजा सदैव अपने को सातवाहन कहते थे। अधिकांश इतिहासकार सातवाहनों को ब्राह्मण वंश मानता है। सातवाहनों के अभिलेखों से भी इसकी पुष्टि होती है। नासिक अभिलेख में गौतमीपुत्र को एक ब्राह्मण और खदित्य दप मान मदनस कहा गया है। इस वंश के आदि पुरुष का नाम सातवाहन था। इन्हें आंध्र क्यों कहा गया, इसके पीछे भी एक विशेष कारण है। यह वंश महाराष्ट्र में निवास करता था, लेकिन शकों ने इस राजवंश को पराजित करके इन्हें यहाँ से खदेड़ दिया था। अतः ये लोग आंध्र प्रदेश कृष्णा और गोदावरी नदियों के बीच में जाकर बस गए थे। आंध्र प्रदेश में बसने के कारण ये लोग आंध्र कहलाए थे। सातवाहन वंश का संस्थापक सिमुक था। इसे भृत्य भी कहा गया है। अतः अनुमान है कि स्वतंत्र राजा बनने से पूर्व वह सामंत रहा था। नानाघाट अभिलेख में इसका उल्लेख मिलता है। इसने तेईस वर्ष शासन किया था। अपने जीवन के अंतिम चरण में वह दुर्व्यसनी हो गया था, अतः इसका वध जो था वो कर दिया गया था। पुराणों के अनुसार सिमुक के बाद उसका भाई कृष्ण शासक बना। इसने 18 वर्ष तक राज्य किया था। इसके शासनकाल में सातवाहनों के राज्य विस्तार नासिक तक हो गया था। कृष्ण के बाद शातकर्णी प्रथम शासक बना। पुराण इसे कृष्ण का पुत्र बताते हैं, लेकिन नानाघाट अभिलेख से ये संकेत मिलता है कि यह सिमुख का पुत्र था। इसने विशाल राज्य की स्थापना की, जिसमें महाराष्ट्र का अधिकांश भाग, उत्तरी कोंकण और मालवा के प्रदेश सम्मिलित थे, जिसकी राजधानी प्रतिष्ठान थी। इसकी मृत्यु के समय इसके दोनों पुत्र शक्तिश्री और वेदश्री अल्पवयस्क थे, अतः इनकी माता नागानिका ने संरक्षक के रूप में शासन किया था। शातकर्णी प्रथम के बाद और गौतमीपुत्र शातकर्णी के शासक बनने तक का समय अंतराल सातवाहन शक्ति का पराभव काल था और इसके बाद सातवाहन वंश में गौतमीपुत्र शातकर्णी का उदय हुआ। यह सातवाहन वंश का एक पराक्रमी शासक था। इसकी जानकारी नासिक अभिलेख से प्राप्त होती है। यह अभिलेख उसकी माँ गौतमी बलश्री ने अपने पुत्र वशिष्ठ पुत्र पुलमावी के शासनकाल के 19वें वर्ष में उत्कीर्ण करवाया था। इस अभिलेख में गौतमी पुत्र को सातवाहन वंश के यश को पुनः स्थापित करने वाला कहा गया है। इस अभिलेख के अलावा गौतमी पुत्र का स्वयं के शासन के 18वें वर्ष में जारी नासिक से प्राप्त अभिलेख और गौतमी पुत्र और उसकी माता गौतमी बलश्री द्वारा संयुक्त रूप से जारी 24वें वर्ष का अभिलेख गौतमी पुत्र के बारे में हमें जानकारी देते हैं। गौतमी बलश्री के अभिलेख में उत्कीर्ण है कि गौतमी पुत्र शातकर्णी क्षत्रियों के दर्प और मान का मर्दन करने वाला, शक, यवन और पल्लवों का नाश करने वाला, क्षहरात वंश को निरअवशेष करने वाला, सातवाहन कुल की प्रतिष्ठा स्थापित करने वाला था। इसके अलावा भी उसे समस्त राजाओं के ऊपर राज्य करने वाला, अपराजिता, युद्ध में अनेक शत्रुओं को जीतने वाला, वह जिसके वाहनों ने तीन समुद्रों का जल पिया है आदि कहा गया है, जो उसके महान विजेता होने के प्रमाण हैं। उपयुक्त कथनों की पुष्टि अन्य प्रमाणों से भी हुआ करती है। गौतमी बलश्री के नासिक अभिलेख के आधार पर ये कहा जा सकता है कि गौतमी पुत्र शातकर्णी का राज्य संपूर्ण दक्षिणापथ में विस्तृत था। इस अभिलेख में गौतमी पुत्र शातकर्णी को कभी पराजित न हुआ हुआ तथा जिसके वाहन ने तीन समुद्रों का जल पिया है आदि कहा गया है।
गौतमीपुत्र की विजयों से स्पष्ट है कि उसने दक्षिण के राज्यों सहित गुजरात, काठियावाड़, महाराष्ट्र और मध्य भारत में फैला हुआ एक विशाल साम्राज्य कायम कर लिया था। उसने जिन जिन राज्यों को जीता था उसकी सूची इस प्रकार है। असिक, यह कृष्णा नदी का तटवर्ती क्षेत्र था। असंग गोदावरी का तटीय क्षेत्र था। मूलक प्रतिष्ठान के आसपास का क्षेत्र था। सूरठ दक्षिणी काठियावाड़ का क्षेत्र था। अपरांत उत्तरी कोंकण, कुकुर उत्तर पश्चिमी राज्य थे। अनूप नर्मदा नदी के तट पर महिष्मती के पास का क्षेत्र था। विदर्भ बरार था। आकार पूर्वी मालवा और अवंती पश्चिमी मालवा था। इनमें से कुछ प्रदेश पहले से सातवाहन राज्य के अंग थे और शेष अनेक क्षेत्रों की विजय सर्वप्रथम गौतमीपुत्र शातकर्णी ने ही की थी। इस अभिलेख से यह भी ज्ञात होता है कि गौतमीपुत्र संपूर्ण दक्षिणी भारत का अधिपति होने का दावा करता है, क्योंकि उसका एक विशेषण त्रिसमुद्र तोय पीत वाहनस्य है, अर्थात उसके हाथियों ने अनुमानतः अरब सागर, बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर का जल पिया था। यह हो सकता है कि यह एक काव्यात्मक अतिरंजना हो, परंतु निश्चय ही इतनी विजयों के बाद संपूर्ण दक्षिण भारत ने उसका प्रभुत्व स्वीकार कर लिया होगा। गौतमीपुत्र शातकर्णी और शक। अपरांत, अनूप, सूरष्ट, कुकर, आकार, अवंती इस समय शहरातों के अधीन थे। गौतमीपुत्र ने ये प्रदेश कार्दमक वंश के नहपान से छीने थे। उल्लेखनीय है कि गौतमीपुत्र से पूर्व नहपान ने महाराष्ट्र और अपरांतक के क्षेत्र सातवाहनों से जीते थे, लेकिन गौतमीपुत्र ने अपने खोए हुए प्रदेशों के साथ साथ नहपान के भी कुछ प्रदेशों पर अधिकार कर लिया था। इसकी पुष्टि जोगलथंबी मुद्रा भांड से होती है, जिसमें तेरह हजार सिक्कों में से नौ हजार सिक्कों पर दोनों के नाम उत्कीर्ण हैं। नासिक अभिलेख में शहरात नहपान की अंतिम तिथि छियालीस का उल्लेख है। ये शक संवत की है। इसके बाद शहरातों का कोई भी लेख नहीं मिलता है और शक संवत अठहत्तर ईस्वी में आरंभ हुआ, अतः छियालीस प्लस अठहत्तर is equal to 124 ईस्वी तक महाराष्ट्र में इन्होंने शासन किया था। इसके बाद गौतमीपुत्र ने उसके राज्य पर अधिकार कर लिया था। नासिक से प्राप्त गौतमीपुत्र का लेख उसके शासन के 18वें वर्ष का है, अर्थात एक सौ चौबीस माइनस अठारह इक्वल टू वन ज़ीरो सिक्स ईस्वी। एक अन्य लेख जो उनतीसवें वर्ष का है, चौबीसवें वर्ष का है, एक सौ छः प्लस चौबीस is equal to one thirty ईस्वी तक वह राज्य कर रहा था, अर्थात उसका शासनकाल।